Hello students, I Amrita Indauliya, your NEET chemistry mentor. और स्टूडेंट आज अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं आपकी प्रॉपर्टीज़ वाला पार्ट। हम लोग Surface Chemistry के अंदर बात कर रहे थे और लास्ट पार्ट में हम लोगों ने क्या डिस्कस की थी, कोलाइडल सॉल्यूशंस के बारे में, जहां हमने सीखा था कि कैसे कोलाइडल सॉल्यूशन बनता है और जहां आपने तीन फेज देखे थे, एक ट्रू सॉल्यूशन वाला, फिर कोलाइडल और देन सस्पेंशन। याद है रेंजेस जिसके ऊपर हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, कितने से कितने आर्मस्ट्रॉन्ग में मैंने बात की थी, 1 to 10, then 10 to 1000 and then above then 1000 is come to suspension. Clear है यहाँ तक बात? तो अब हम कोलॉइडल की कुछ प्रॉपर्टीज़ आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं इस वाले पार्ट में। तो प्रॉपर्टीज़ भी बहुत सारी हैं, तो चलो हमने पहले एक पार्ट रेडी करते हैं। सबसे पहले हम प्रॉपर्टीज़ में फर्स्ट पार्ट को लेकर चर्चा करते हैं। आइए, तो सबसे पहले पता होना चाहिए कि प्रॉपर्टीज़ को जब कभी भी अपन स्पेसिफाई करते हैं तो कहीं ना कहीं वही दो फेजेस हो जाते हैं, फिजिकल कह लीजिए और केमिकल कह लीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले वन टू वन चर्चा करेंगे फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो सुनिए, अब जब फिजिकल की बात होगी तो यहाँ क्या आपको याद आना चाहिए कि सबसे बेसिक प्रॉपर्टी किसी भी चीज़ में जब आप डिस्कस करते हैं तो क्या होती है, नेचर। अब मैं आपके बारे में भी अगर जानना चाहूँ तो सबसे पहले मैं क्या जानना चाहूँगी, आपका नेचर। तो आ जाओ, वही शुरुआत करनी है हमें। यहाँ कोलॉइडल सोल्स के नेचर के बारे में पता होना चाहिए। तो सुनिए, कोलॉइडल सोल्स मैंने आपको बताया था जब कभी भी हम बात कर रहे हैं कोलॉइडल सॉल्यूशंस की। दूसरी चीज, कोलॉइडल सॉल्यूशन की प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड है, हेट्रोजीनियस। ठीक है, तो कहीं ना कहीं आप ये चीज़ कह सकते हैं कि कोलॉइडल सोल्स भी नेचर में कैसे होते हैं, हेट्रोजीनियस होते हैं। पहली चीज़ क्लियर हुई। दूसरी चीज़, हमने क्या दो चीज़ें पढ़ी थी, एक तो था डिस्पर्स्ड फेज, दूसरा था मीडियम। दोनों चीज़ याद आ रही हैं, एक था डिस्पर्स्ड फेज और दूसरा था डिस्पर्जन मीडियम। तो अब हमें यहाँ कोलॉइडल सोल की एक चीज़ पता चली कि ये नेचर में हेट्रोजीनियस होते हैं और ये कैसे फेजेस में होते हैं, दो फेजेस में होते हैं, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम। अब आओ, अब कोलॉइडल सॉल्यूशन का बहुत ही स्टेबल कैरेक्टर होता है, किस फॉर्म में होता है, क्योंकि आप यहाँ पर कह रहे हो कि जब कभी भी वो कोलॉइडल सॉल्यूशन के अंदर चेंज हो जाता है तो यानी उसके अंदर कुछ ना कुछ मिक्सिंग है। अब वो मिक्सिंग के अंदर इंप्योरिटीज भी हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। अब उन इंप्योरिटीज से ही आपको प्योरिटी की तरफ पहुंचना होता है। ठीक है, तो जब स्टेबल कैरेक्टरिस्टिक हमें कब मिलेगा, जब आप बात करेंगे इन इंप्योरिटीज को रिमूव आउट करने की। और यहाँ पर एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि जब कभी भी पार्टिकल्स अपने मोशन के स्टेट में है, क्या कह रही हूँ, whenever the particles are in a state of motion और वो सेटल डाउन नहीं हो रहे हैं, कहाँ सेटल, क्योंकि अपन ने पीपीटी एक टर्म पढ़ी थी जिसको प्रेसिपिटेट कहा जाता है, वो तो क्या होता है, सेटल डाउन हो जाता है बॉटम में। लेकिन मैंने आपको बताया था कि ये जैसे एक ग्लास है, इसमें पानी भरा है और मैंने यहाँ पर क्या किया, इस पानी में मिट्टी डाल दी, तो ये मिट्टी जी क्या करेंगी, जाके लास्ट में नीचे बैठ गई और कुछ क्या हो रही हैं, अभी भी फ्लोट कर रही हैं पूरे की पूरे सोल्यूशन में। तो ये वाला जो फेस है इसमें आप देख रहे हैं कि दोनों चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं, एक तो प्रेसिपिटेट फॉर्म भी और दूसरा फ्लोटिंग फॉर्म भी। आई बात समझ में? तो ये कुछ बेसिक नेचर कैरेक्टरिस्टिक्स थे किसके लेके, कोलॉइडल सोल्स को लेके। दूसरी चीज़ यहाँ से जब आप प्रोसीड करेंगे तो वो क्या है, आपको चेक करनी है फिल्टरेबिलिटी। अब इसका मतलब क्या है कि जो प्रेसिपिटेट बना है हमको फिल्टर आउट करना है। वही चाय वाला एग्जाम्पल याद आ जाना चाहिए। चाय बनाते हैं, चाय पीने के लिए क्या पत्ती के साथ चाय पी जाते हो लास्ट में? अदरक इलायची उसमें आपने अनशन जो भी चीज़ें डाली और आपने चाय में वो ले लिया और पी लिया। नहीं ना, अपन क्या करते हैं उसको फिल्टर आउट करते हैं और सिर्फ चाय चाय को पीते हैं। तो यहाँ हमें किसको फिल्टर आउट करना है, उन इम्प्योरिटीज़ को। तो चलो क्या प्रोसेस होगा, कोलॉइडल पार्टिकल्स आपने देखा कि एक स्टैंडर्ड फिल्टर शीट के थ्रू फ्लो करते हैं, ठीक है। अब वो जो फिल्टर शीट है उसी का मीडियम चेक करेंगे एक तो हम। तो यहाँ पर कुछ स्पेशल फिल्टर्स यूज किए जाते हैं, उनको कहा जाता है अल्ट्रा फिल्टर कैन. बहुत बार पूछी गई है ये चीज़ कि कौन से फिल्टर्स को कहा यूज़ किया जाता है, तो याद रखना है अल्ट्रा फिल्टर्स कैन, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं कि मैंने अभी आपको बोला कि एक फिल्टर शीट हम यूज़ करते हैं और बहुत ही स्पेसिफिक मीडियम की होती है। कौन सी फिल्टर शीट होती है, क्या नाम होता है उसका, पार्चमेंट पेपर। याद रखेंगे कौन सी शीट होती है, पार्चमेंट पेपर उसका नाम दिया जाता है। अपन कोलाइडल सोल्स की फिल्टरेबिलिटी की बात कर रहे हैं, यहाँ जो हम शीट्स यूज करते हैं फिल्टर आउट करने के लिए इंप्योरिटीज को, वो है पार्चमेंट पेपर। लिख लीजिए बिल्कुल, आ जाओ, ठीक है। और जो मैंने अभी बताया कि जो स्पेशल फिल्टर्स हैं उन फिल्टर का नाम क्या है, अल्ट्रा फिल्टर स्कैन। याद रख लोगे। आओ अब चलते हैं। अब फिल्टरेबिलिटी के बाद हम प्रोसीड करेंगे कोएगुलेशन या फिर जिसको आप कहते हैं प्रेसिपिटेशन। वही जनाब जो नीचे बैठे हुए हैं ग्लास के अंदर, इनकी बात करेंगे अब। तो अब आपको यहां देखना है the process of setting of colloidal particles, उसी को आप कहते हैं बेसिकली कोएगुलेशन या फिर प्रेसिपिटेशन। ये लीजिए, ये बैठे नीचे, ये है आपका कोएगुलेशन और प्रेसिपिटेशन। चलो अच्छा बना देते हैं। दिस इज वाटर, और मैंने जैसे ही इसमें सैंड मिक्स की तो सैंड कुछ इसी कलर की होती है, वो नीचे जाके बैठ गई। ये लीजिए, ठीक है, ये जो नीचे जाके बैठी और कुछ फ्लोट भी कर रही है सैंड पार्टिकल्स। तो ये जो यहाँ पर ये वाला पार्ट है, ये है आपका कोएगुलेशन और प्रेसिपिटेशन। कर लोगे? अब इस चीज़ के लिए, इस कोएगुलेशन और प्रेसिपिटेशन के प्रोसेस को समझने के लिए यहाँ आपको कुछ फिजिकल टेक्निक्स को समझना पड़ेगा। तो सुनो कौन कौन सी टेक्निक है। एक है इलेक्ट्रोफोरेसिस, नाम सुनते ही याद आ जानी चाहिए भाई साहब, यहाँ पर हमको इलेक्ट्रिक करंट प्रोवाइड करना है, इलेक्ट्रोड्स का काम आएगा। कौन सा है? इलेक्ट्रोफोरेसिस। दूसरा चीज़ क्या है? Mixing of two oppositively charge sols. बिल्कुल सही बात, ऑपोजिटिवली चार्ज सोल्स की बात की जाएगी, इनको मिक्स किया जाएगा। चलो मुझे एक बात बताओ, अगर मैंने एक से चार्ज ले लिए, लाइक सारे ऑपोजिटिवली ना लेके सेम चार्ज पार्टिकल्स ले लिए, क्या होगा? ये तो भागेंगे एक दूसरे से। क्यों भागेंगे? रिपल्शन सेम के बीच में, यह क्या होंगे? एक दूसरे से दूर दूर भागना शुरू कर देंगे। नेक्स्ट फेज क्या है? बॉइलिंग। बिल्कुल, आप नॉर्मल वाटर को जब कभी भी इम्प्योरिटीज रिमूव करते हैं छोटी मोटी, तो आप क्या करते हैं? वाटर को बॉईल करके यूज़ कर लेते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट है परसिस्टेंट डायलिसिस, जिसमें हमने पढ़ा था किडनी का प्रोसेस, और है एडिंग इलेक्ट्रोलाइट्स। तो ये सारे प्रोसेसेस क्या हैं इम्प्योरिटीज को रिमूव करने के प्रेसिपिटेट में से। चलिए अब आओ, तो इसका मतलब एक चीज समझ में आती है और क्लियर होती है कि आयन रिस्पॉन्सिबल होता है ओवरऑल न्यूट्रलाइजेशन ऑफ चार्ज के लिए, और किसके? पार्टिकल्स के। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है, not a process, उस आयन को कहा जाता है कोएगुलेटिंग आयन। कौन है ये कोएगुलेटिंग आयन? जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए। बात समझ में आ गई? तो अब वो आपसे क्वेश्चन में पूछ लें कि कोएगुलेटिंग आयन का काम क्या है, तो बता दोगे न्यूट्रलाइजेशन ऑफ चार्ज। दूसरी चीज़ आपसे पूछ ली जाए कि कौन सा आयन है जो चार्ज को न्यूट्रलाइज करता है पार्टिकल के को, तो बिल्कुल बता दोगे कोएगुलेटिंग आयन। चलो अब आओ, अब देखो इसी के बेसिस पे हमें एक रूल पढ़ना है जो कि है हार्डी शुल्ट्स रूल। हार्डी सांधू तो बहुत सुना है, वो भाई साहब गाना बनाते हैं और ये जनाब अलग अलग आयंस बनाते हैं। अब आयनिक जो फॉर्मेशन है, इन्होंने आयनिक फॉर्मेशन के नंबर पे आपको एक कोड दिया और उस कोड को नाम दिया गोल्ड नंबर। कैसे दिया, आ जाओ सीखते हैं। कौन है जनाब? हार्डी शुल्ट्स रूल। क्या कहा इन्होंने? इन्होंने कहा जितना ज़्यादा कोएगुलेटिंग की वैलेंसी होगी, कोएगुलेटिंग यानी प्रेसिपिटेशन की, जितना ज़्यादा कोएगुलेशन की वैलेंसी होगी उतना ही ज़्यादा आयन जो फ्लक्चुएट कर रहा है पैरेलली आप उसको ऐड कर सकते हो। साथ साथ वो कहते हैं कि उससे ही प्रेसिपिटेशन बढ़ता जाएगा। क्या कहना चाह रहे हैं ये, देखो इस डायग्राम से समझो। ये मैंने एक सिंपल सा ग्लास ले लिया, थोड़ा बड़ा हो गया, कोई नहीं, कंटेनर बना लेते हैं, ज़रूरी थोड़ी है हर चीज़ ग्लास में ही बात की जाएगी। कंटेनर लिया अपन ने, पानी भरा हुआ है भाई साहब, ठीक, ये एक ग्लास में पानी भर लिया। मैंने उठाई बाहर से मिट्टी और मिट्टी मैंने इसमें यहाँ से पोर की, ये लीजिए।
तो मिट्टी कुछ ब्राउन कलर की होती है। मैंने इस फनल के थ्रू यहाँ से मिट्टी पोर की, तो आप देखेंगे कि शुरुआत में ही मिट्टी जाके सीधा तो नीचे जाके बैठेगी नहीं, कहीं ना कहीं उसके आयंस मूव करना शुरू किए, ना डिजॉल्व होंगे ना ही एकदम से सेटल डाउन होंगे, वो कहीं ना, आप देखिए ये लीजिए, ठीक है। तो ये पहले तो फ्लोट कर रहे हैं, फ्लोट करते करते धीरे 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 जाके ये नीचे जाके सेटल अप हो गए, हो गए। लेकिन अभी भी कुछ ना कुछ आयन जो छोटे चार्ज पार्टिकल्स हैं वो फ्लोट कर रहे हैं सोल्यूशन में, और ज़्यादा फ्लोट करा दें, एक स्टिरर डालिए, ये लीजिए, और क्या कर दो, स्टिरर का काम क्या है, फटाफट से सॉल्यूशन को जोर जोर से घुमा दो। तो ये जो नीचे बैठी हुई सैंड है, ये जो प्रेसिपिटेट है, ये भी फ्लोट करना शुरू कर देगा। लेकिन लास्ट में क्या होगा, फिर से जाके सेटल डाउन होना है, क्योंकि डिसॉल्व तो होगा ही नहीं। तो बिल्कुल हार्डी शल्स ने इसी रूल के बेसिस पे ये बताया कि जितनी ज़्यादा कोएगुलेशन की वैलेंसी होगी उतने मैक्सिमम नंबर ऑफ आयंस आप ऐड कर सकते हैं, और उसी से क्या होगा, आपकी प्रेसिपिटेशन बढ़ता जाएगा। पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये इन्होंने कहा कि जब कभी भी आप नेगेटिव सोल का, किसका, दो तरीके के सोल्स हमने पढ़े हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव, याद आ जाने चाहिए। अब कह रहे हैं इनकी कंडीशन है, अगर आप बात करते हैं नेगेटिव सोल्स के कोएगुलेशन या फिर प्रेसिपिटेशन की, तो आप देखेंगे वहां पर जो इनकी फ्लोटिंग पावर्स हैं उसका ऑर्डर किस रेंज में होना चाहिए। तो उस ऑर्डर के रेंज को समझने के लिए सबसे पहले आयनिक रेशियो समझो। इधर आ जाओ, अब देखो क्या क्या लिया एग्जाम्पल में, एल्यूमिनियम प्लस थ्री, सोडियम प्लस और बेरियम प्लस टू। मुझे बताओ यहां पर अगर तुम चार्ज के बेसिस पर डिफरेंस देखोगे तो क्या है, वन टू थ्री, डिफरेंस समझ में आ रहा है? तो इस अकॉर्डिंग अगर आप नेगेटिव सोल की वैल्यू की बात करोगे तो क्या करोगे, सबसे पहले जो लार्जेस्ट नंबर वाला है थ्री, then two, then one, यही करते आए हम अभी तक, तो बिल्कुल उसी तरीके से रखना है। यहाँ एल्यूमिनियम बाबा को देखा जाए तो ये जनाब कहते हैं कि बिल्कुल मुझे तीन आयंस की ज़रूरत है, बिल्कुल है, ये कहते हैं वन, ये कहते हैं टू, तो बिल्कुल आप एक ऑर्डर में अरेंज कर सकते हैं। चलो ये तो हुई नेगेटिव के रिस्पेक्ट में बात, अगर इसी को मैं रिवर्स करके आपसे पॉजिटिव में भी पूछ लूँ तो, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं हमने नेगेटिव में पढ़ा है तो क्वेश्चन नेगेटिव के हिसाब से ही आएगा, बिल्कुल नहीं। तो आप पॉजिटिव के रिस्पेक्ट में बता दो मुझे फटाफट से कैसे अरेंज करोगे। मैं सिर्फ आपको चार्जेस दे रही हूँ, यहाँ पर आपके पास चार्जेस है minus four, minus three, minus two and minus one. Species चाहिए तो ये लो, PO four three minus, C L minus and S O four two minus. फटाफट से बता दो क्या करोगे। जैसे अभी अरेंज किया था सेम वैसे ही चार्ज के रेशियो के बेसिस पे कर दो arrange. Minus four, minus three, minus two and minus one. कोई दिक्कत नहीं है, नेगेटिव के रिस्पेक्ट में आ जा, पॉजिटिव के रिस्पेक्ट में आ जा, सिर्फ क्या देखोगे, चार्ज वैल्यूज। क्लियर? आओ, कौन थे ये जनाब जिन्होंने पूरा कॉन्सेप्ट दिया? हार्डी शल्स रूल। ये तो याद रह जाएगा, सांदू की जगह शल्स करना है सिर्फ। आओ अब देखो यहां से इन्हें एक टर्म मिल गई, क्या मिली? कोएगुलेटिंग वैल्यू। क्या मतलब था इसका, जो हमने अभी सारी चर्चा की, तो इसका मतलब हमें एक रेशो मिल गया यहां से कि ये जो कोएगुलेटिंग वैल्यू है ये भाई इनवर्सली प्रोपोर्शनल है कोएगुलेटिंग पावर के, होगी या नहीं? अभी चेक किया चार्ज के बेसिस पे, नेगेटिव और पॉजिटिव को देखते हुए। तो इसी को अगर आपसे पूछ लिया जाता है इन टर्म्स ऑफ मिनीमोल्स, क्या कह रही हूं मैं, मिनीमोल्स, यानी कि वो मिनिमम मोल्स। तो आप क्या करोगे, फॉर्मूले में सिर्फ एक चीज रखनी है कि कोएगुलेटिंग वैल्यू हमें यहाँ निकालनी है, तो आप क्या करोगे, मिनीमोल्स ऑफ इलेक्ट्रोलाइट डिवाइड कर देना टोटल वॉल्यूम से। किसके वॉल्यूम से? सॉल्यूट के से। तो फॉर्मूला बन गया हमारे सामने एक, क्या बना, coagulating value is equals to millimoles of electrolyte divided by volume of solute. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है। और ये कहां से निकाला है? इस कोएगुलेटिंग वैल्यू के रेशियो से। क्या था वो? इनवर्सली प्रोपोर्शनल था पार के। चलो तो एक चीज अब एक डिफाइंड फॉर्म में पढ़ लेते हैं, that the minimum concentration of an electrolyte in millimoles per liter required to cause precipitation of a solution is simply termed as what? Coagulating value. Clear है? कर लोगे? हिंदी में सुन लिया, इंग्लिश में सुन लिया, नॉर्मल भाषा में सुन लिया। आओ अब कुछ फैक्टर्स भी देखने पड़ेंगे, क्योंकि इस कोएगुलेटिंग पावर का बड़ा ही बढ़िया रोल है। तो अब ऐसा तो हो नहीं सकता ना जो अच्छा काम करता है उसको कहीं से भी कोई एरर्स ना आए उसके बीच में, बिल्कुल आते हैं। जो इंसान कुछ अच्छा कर रहा होता है, कुछ होता है, तो भाई साहब सराउंडिंग से या कहीं ना कहीं से कुछ ऐसी चीज़ें आ जाती हैं कि उसकी अच्छाइयाँ ख़त्म करना शुरू करते हैं। तो चलो इसके भी कुछ फैक्टर्स हैं जो कोएगुलेशन को इफेक्ट कर रहे थे। कौन कौन है? सबसे पहला, वही सबसे पहला है नेचर ऑफ सोल। तो याद आई कि कुछ चीज़ें, मैंने तुमको दो टर्म्स दी थी, लायोफोबिक प्रीवियस सेशन में पढ़ी थी और लायोफिलिक। आ रहा है कुछ ऐसा याद? क्या पढ़ा था? लायोफोबिक और लायोफिलिक कोलॉइड का डिफरेंस, फिलिक और फोबिक के केस में। क्या मैंने वहां कहा था कि जो लायोफोबिक होते हैं इनके अंदर तो कोएगुलेशन बड़े आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं करेंगे, लेकिन फिलिक वाले जो हैं इनके बीच में इजी नहीं होगा। याद आ गई बात? क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहां पर आप इलेक्ट्रोलाइट ऐड करनी पड़ती है।
ये लीजिए, तो ये दो डिफरेंस किसके बेसिस पे थे? नेचर के बेसिस पे। अब इसी के साथ साथ ऐसे ही आप इलेक्ट्रोलाइट्स का नेचर भी देख सकते हैं, चार्ज भी देख सकते हैं। चार्ज के कॉन्सेप्ट में अपन ने अभी चेक किया, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों का एग्जाम्पल भी चेक किया। अब क्या करेंगे, कोई बात नहीं, ज़्यादा इसके दुश्मन नहीं बने थे, एक दो फैक्टर्स ही थे, अपन ने समझ लिए। एक तो नेचर, सोल का, इलेक्ट्रोलाइट का और चार्ज। अब आओ, अब क्या करेंगे, अब हमें क्या करना है, हमारा कोलॉइड फिल्टर हो गया, कोएगुलेशन प्रोसिपिटेशन वाला प्रोसेस देख लिया, इंप्योरिटीज बाहर निकाल दी, मतलब हमारे पास कुछ अच्छा अच्छा प्रोडक्ट आ गया है प्योर फॉर्म में। तो हमें उसका प्रोटेक्शन भी करना ज़रूरी है, बचाना भी तो ज़रूरी है। अभी अपन ने सही प्योर प्योर फॉर्म में बना लिया, लेकिन बाहर से आके किसी ने उसमें मिक्सिंग कर दी तो ख़राब, तो उसके लिए प्रोटेक्शन की बिल्कुल आवश्यकता है। तो उस प्रोटेक्शन ऑफ कोलॉइड्स को अब हमें पढ़ना है नेक्स्ट चर्चा में। तो सुनो क्या पढ़ेंगे। लायोफिलिक सोल्स जो होते हैं, हमने अभी पढ़ा कि बहुत ज़्यादा सॉल्वेटेड होते हैं, तो इसका मतलब वो ज़्यादा स्टेबल हुए, किससे? फोबिक वाले से। ये जो मैं पॉइंट्स बोलती हूँ इन्हें लिख लिया करो। Lyophilic is greater than in terms of stability, किससे ज़्यादा है? लायोफोबिक। अब देखो जो लायोफिलिक कोलॉइड्स हैं, क्योंकि ये ज़्यादा स्टेबल हैं, दूसरा रीज़न क्या है, स्टेबल क्यों है? क्योंकि सॉल्वेटेड है बहुत ज़्यादा। अब ये सॉल्वेटेड हैं, स्टेबल हैं, तो इसका मतलब इनको हम प्रोटेक्टिंग शीट की तरह यूज़ कर सकते हैं। किसके लिए? फोबिक वालों के लिए बिल्कुल कर सकते हैं। तो इन्हीं को टर्म दिया हमने protecting colloids for lyophobic colloids. पहले तो ये चीज़ें लिख डालो जो मैंने अभी लिखी हैं। एग्जाम्पल्स में याद आ जानी चाहिए, पोटैटो स्टार्च, जेलेटिन जो हम यूज़ करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्या सीखा, किसने किया प्रोटेक्शन? फिलिक वाले ने फोबिक वाले को एक प्रोटेक्टिंग कवरेज दी, जिसको हमने कह दिया प्रोटेक्टिंग कोलॉइड्स भी। चलो अब यहाँ से जनरेट हुआ है गोल्ड नंबर। क्या है ये गोल्ड नंबर, इसे भी सुन लेते हैं। तो जो प्रोटेक्टिंग पावर है, अभी हमने सीखा कि फिलिक वाले फोबिक वालों के प्रोटेक्टिंग शीट्स हैं या फिर प्रोटेक्टिंग कोलॉइड्स की तरह एक्ट कर रहे हैं, यही सीखा। तो ये जो प्रोटेक्टिंग पावर है, इसी को आप एक्सप्रेस करते हैं गोल्ड नंबर की टर्म में।
बस देखो वन टू वन आप चीज़ों को लिंक करेंगे। अगर पुराने पार्ट को सुन रहे हैं, अभी मैंने जस्ट हार्डी शर्ल्स रूल से हमारी ये चर्चा शुरू हुई है और वहाँ से हम गोल्ड नंबर तक पहुँचे हैं। क्या रही? प्रोटेक्टिंग जो कोलॉइड्स थे उन्हीं को एक टर्म से एक्सप्रेस किया जाता है, दैट इज गोल्ड नंबर। तो सुनो, डेफिनेशन फॉर्म में क्या लिखोगे? The minimum amount of protecting colloid in M G, क्योंकि हमने मिलीग्राम्स में बात की है, उसको जब आप कुछ 10 M L standard gold sol में ऐड करते हैं तो क्या वो सफिशिएंट होगा कि उसके कोएगुलेशन को रोक ले? तो आप ये कहेंगे कि या तो आप वन टू वन पहले सोल की प्रॉपर्टी चेक करेंगे। क्या मतलब है? आइए एक एग्जाम्पल यहाँ ड्रॉ करते हैं अपन। मान लो कि ये एक चैम्बर में मैंने गोल्ड सोल ले लिया। गोल्ड कैसे कलर का होता है? कुछ येलो ही होता है, कोई नहीं, अपन के पास ऑरेंज गोल्ड है, कोई दिक्कत नहीं है, मिलावट वाला गोल्ड है अपना ना। ये क्या है? Gold sol. अब इस गोल्ड सोल के अंदर ये इतना प्योर तो है नहीं, मुझे बिल्कुल पता है कि इसके अंदर इम्प्योरिटीज़ हैं। अब इसकी इम्प्योरिटीज़ भी चलो अपन ने रिमूव आउट करा ली अभी कोएगुलेशन के बाद जो प्रोसेस पड़ा उससे, लेकिन आप ये कहेंगे कि अब इसको बचाने के लिए आपको प्रोटेक्टिव कोलॉइड की यूज़ पड़ेगी। कौन है वो? फिलिक जी। तो यहाँ फिलिक जी आएंगे अपना एक नंबर लेके, यानी कि मान लीजिए अगर ये 10 एम एल मैंने लिया है तो मुझे इसमें कितने एमजीज, कितने एमजीज का पीसी रिक्वायर्ड है। कौन है ये? प्रोटेक्टिव कोलॉइड, ठीक है। कितने एमजी मुझे पीसी रिक्वायर्ड है, यही है मेरा कोड नंबर, और you can also say the gold number. तो मैंने माना कि अगर मेरा 10 एम एल गोल्ड सॉल है तो मुझे यहाँ पर कुछ एक एमजी पीसी रिक्वायर्ड है। डिपेंड करता है कि आप कितना स्टैंडर्ड स्टेट ले रहे हैं, ठीक है। और इसके लिए आपको सारी कंडीशंस गिवन होंगी। और दूसरी चीज़ कि मैं इसको जो रिलेट कर रही हूँ प्रोटेक्टिव कोलॉइड के केस में, वो है मेरा 10% NaCl, ठीक। तो इसका मतलब एक और चीज़ हमारे सामने आ गई कि ये जो प्रोटेक्टिव पावर होती है ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गई जीएन के, गोल्ड नंबर के। बना दें एक और रिलेशन, ये लीजिए, कर दोगे रिलेट, बस। अब आओ, अब यहां से अपन नेक्स्ट चलेंगे। तो क्या था ये सिंपल सा गोल्ड नंबर कि हमें किसी भी गोल्ड सॉल को प्रोटेक्ट करने के लिए कितने ग्राम्स में, कितने एमएल में कितना ग्राम्स रिक्वायर्ड है, वही है उसका basically code number, you can say gold number, ठीक है। चलिए अब आ जाओ, नेक्स्ट पार्ट है अपना इमल्शंस। क्या है? इमल्शंस। तो अब ये क्या चीज़ है नई, अभी तक तो कोलॉइडल ही चल रहा था, अब कुछ इमल्शंस की तरफ पहुंचते हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि यहाँ पर आप जो डिस्पर्स्ड फेज और मीडियम है वो आपके दोनों ही लिक्विड होने चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पर बात करेंगे लिक्विड लिक्विड कोलॉइडल सिस्टम्स की, एल एल याद रख लोगे, या फिर L square, liquid liquid colloidal system. तो आप देखिए अगर यहाँ पर मैं दो इमिसिबल, इमिसिबल मतलब जो पूरी तरीके से नहीं घुल रहे हैं, दो इमिसिबल या फिर पार्शियली मिसिबल से लिक्विड्स को लेती हूँ और उनको शेक करती हूँ बड़े अच्छे से, तो आप देखेंगे कि एक का डिस्पर्जन जो है वो दूसरे के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। क्या मतलब है, मैंने पानी लिया, पानी में ऑयल डाला, ऑयल डालते बढ़िया से शेक कर दिया, तो क्या ऐसा है कि दोनों बिल्कुल इक्वल स्टेट में आ जाएंगे, प्रॉपरली डिजोल्व हो जाएंगे? नहीं ना, कहीं ना कहीं आपको वहाँ पर इमिसिबिलिटी दिखेगी। और वो क्या है कि या तो ऑयल के पार्टिकल्स फ्लोट कर रहे होंगे या फिर एक बाउंड्री पर अटैच हो गए होंगे, यही आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ से आपको दो टाइप के इमल्शंस मिलेंगे लिक्विड लिक्विड के केस में। कौन से हैं वो दो टाइप, आ जाओ। पहला है ऑयल इन वाटर टाइप, जिसको आप कहते हैं ओ डब्ल्यू टाइप, या फिर दूसरा है डब्ल्यू ओ टाइप, जस्ट उसको रिवर्स कर दिया, ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल। तो देखो ऑयल इन वाटर, जब मैंने पानी के अंदर ऑयल डाला, ये वाला जो केस है तो ये होगा आपका बिल्कुल एग्जाम्पल यहाँ आपसे पूछे जाते हैं मिल्क एंड वेनिशिंग क्रीम वाला। लेकिन इसी का रिवर्स जब मैं कर दूँ इमल्शन के केस में, यानी वाटर इन ऑयल, तो आपको याद आ जानी चाहिए बटर जो मम्मी घर में निकालती हैं, या फिर क्रीम। चलो ये देखो ऑयल इन वाटर का केस देखो और वाटर इन ऑयल का केस देख लो, दोनों केसेस चेक कर लो, कोई दिक्कत है नहीं। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं। पहली प्रॉपर्टी क्या है, डी इमल्सिफिकेशन। अब इमल्सिफिकेशन के आगे डी लगा दिया है तो बस नेगेटिव अप्रोच करनी है। जब इमल्शंस को आप ब्रोक करते हैं या डिमल्सिफाइड करते हैं एक कॉन्स्टिट्यूएंट लिक्विड पाने के लिए, और ये प्रोसेस आप कैसे करेंगे, जब उसको हीट करोगे, कोई दिक्कत नहीं है करा दो, या तो हीट करो या फ्रीज करो, सेंट्रीफ्यूगेशन का प्रोसेस लगाओ, या फिर कुछ अलग इलेक्ट्रोलाइट्स ऐड कर दो। तो हमने कौन कौन से प्रोसेस सुने अभी, ईदर हीटिंग और फ्रीजिंग और सेंट्रीफ्यूगेशन। याद है सेंट्रीफ्यूगेशन वाला प्रोसेस जो हम बहुत सारी टेस्ट ट्यूब्स को एक कंटेनर में रख देते हैं एक लिक्विड एक सेट टेम्परेचर के साथ, और फिर हम वहाँ पर देखते हैं प्रेसिपिटेशन का प्रोसेस, और वो अच्छे से एक स्टिरर, उसमें सेल्फ स्टिरर लगा होता है, इलेक्ट्रिक आर्क के थ्रू वो मूव करता है, या फिर इलेक्ट्रोलाइट्स। तो आप देखो डिमल्सिफिकेशन का प्रोसेस किन चार प्रोसेस से हो रहा है, इधर हीटिंग, फ्रीजिंग, सेंट्रीफ्यूगेशन और इलेक्ट्रोलाइट। ये क्या करते हैं, ये या तो ब्रोक कर देते हैं या फिर कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देते हैं इमल्सिफाइंग एजेंट को, जिसकी वजह से आपको इमल्शंस जनरेट हो रहे थे उसको यहाँ खराब करने का काम जो करते हैं वो है डिमल्सिफिकेशन प्रोसेस। पूछ लिए जाते हैं जो कौन कौन से हैं, heating, freezing, centrifugation and electrolyte. तो क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। कंप्यूटर स्क्रीन तो दिख नहीं रही है, ये बोर्ड स्क्रीन, डिजिटल बोर्ड की है। नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, डाइल्यूशन। अब इमल्शंस को आप डाइल्यूट भी कर सकते हो किसी भी मीडियम के थ्रू, कोई दिक्कत नहीं है। या फिर आप ये भी कह सकते हो कि जब आपने डिस्पर्स लिक्विड को मिक्स किया उसके साथ तो वो एक सेपरेट लेयर बनाना शुरू कर देगा, वही क्या कहलाएगा, डाइल्यूशन। दिक्कत? चलो अब यहां से इमल्शंस के बाद जो एक और प्रोसेस पढ़ना है वो है जेल। जेली तो अच्छे से खाई है सबने। तो जेल क्या है, एक जेली लाइक कोलॉइडल सिस्टम है जहां पर आप लिक्विड को डिस्पर्स करते हैं सॉलिड मीडियम के अंदर। यही है काम की बात। क्या करते हैं, लिक्विड को डिस्पर्स किया जाता है, स्पेलिंग गलत, सही करते हैं, कहाँ डिस्पर्स करते हो, सॉलिड मीडियम में। बस इतनी सी बात याद रख लो, बात खत्म हो जाएगी। इसमें दो तरीके के जेल्स हम पढ़ेंगे, इलास्टिक जेल्स और नॉन इलास्टिक जेल्स। और ये जो जेल फॉर्मेशन का प्रोसेस होता है, क्वेश्चन तो ये बनता है, ये तो पता है तुम्हें कि जेल कैसे बनेगा, लिक्विड और सॉलिड से, एक फेज हो गया एक मीडियम हो गया। लेकिन क्वेश्चन ये नहीं पूछते हैं आपसे जनाब, जनाब पूछते हैं कि वो प्रोसेस क्या कहलाता है जेल फॉर्मेशन का, तो नाम है जिलेशन। याद रख लोगे क्या है, जिलेशन। जेल के आगे एशन लगा दो, जिलेशन। चलो अब दो तरीके के जेल्स हम इससे देखते हैं, एक है इलास्टिक, एक है नॉन इलास्टिक। जब कभी भी इलास्टिक जेल्स की बात की जाएगी तो याद रखना रिवर्सिबल प्रोसेस, कोई भी रबर बैंड लेके खींचा और छोड़ दो, मजा आ जाएगा। अगर मुंह की तरफ लेके खींचा है तो क्या होगा, चोट लग जाएगी, करना मत। चलो इलास्टिक जेल्स क्या है, जिनको हीट करते हो आप, बड़े ही ध्यान से करना होता है, ऐसे नहीं मजे में कर दिए, छोड़ के फुल गैस पे रख के छोड़ दिया कि भाई साहब आप हीट होते रहो, नहीं। प्लास्टिक जेल्स को बहुत ही केयरफुली हीट किया जाता है। दूसरी चीज़, क्योंकि ये ड्राई मास जनरेट करते हैं और अगर ये ड्राई मास को आप लिक्विड के कॉन्टैक्ट में ला देते हैं तो क्या होता है, ये लिक्विड अब्जॉर्ब कर लेता है उसको और स्वेलअप होना शुरू करेगा और दोबारा से अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ जाएगा।
तो कैसा प्रोसेस दिख रहा है? साफ साफ दिख रहा है भाई, रिवर्सिबल है, जैसा था फिर से वैसा होने लग गया ये। तो देखिए ये लीजिए एग्जाम्पल, अगर आपसे पूछ लिया जाए, agar agar gel, gelatin, fruit jams जो आप खाते हैं, ये सब की सब इलास्टिक जेल्स के एग्जाम्पल हैं। और एक चीज़ क्या पढ़ा था, प्रोटेक्टिंग वाले लायोफिलिक थे, तो इनको आप लायोफिलिक जेल्स भी कहते हैं, ठीक है। चलिए दूसरे हैं नॉन इलास्टिक, तो वो वाले जेल्स जो दोबारा से अपने सेम प्रोसेस में नहीं आ सकते हैं, यानी कि इरिवर्सिबल होते हैं, साथ साथ लायोफोबिक होते हैं। बस दो बेसिक डिफरेंस याद रखने हैं। बिल्कुल आप उनको हीट करते हैं, सेम प्रोसेस कंडीशन है, लेकिन वहां पर लिक्विड अब्जॉर्ब नहीं करेगा, दोबारा से शेप को रिगेन नहीं करेगा। चलिए अब आ जाओ इसकी कुछ basic techniques, hydration, swelling, synergesis. तो क्या है हाइड्रेशन में आपको पता है पानी की बात की जाएगी। A completely dehydrated elastic gel को आप रिजनरेट कर सकते हैं जब आप उसमें पानी मिला देंगे, जबकि नॉन इलास्टिक ऐसा नहीं कर पाएगा। स्वेलिंग का मतलब जैसे ही वो लिक्विड अब्जॉर्ब करना शुरू करेगा, दोबारा से स्वेलो अप होना शुरू करेगा अपनी ओरिजिनल शेप रिगेन करने के लिए। नेक्स्ट is synergesis, जिसको आप कहते हैं जब आप कोई इनऑर्गेनिक जेल्स को क्या करेंगे, यहाँ पर श्रिंकेज वाला पार्ट आपको चेक करने को मिलेगा। क्यों होगा? क्योंकि जो सॉल्वेंट है वो धीरे धीरे वहाँ से रिमूव आउट होना शुरू कर देगा। किसकी वजह से? इनऑर्गेनिक जेल्स की वजह से। थिक्सोट्रॉपी, ये क्या है? कुछ जेल्स जो होते हैं बेटा सेमी सॉलिड होते हैं। कैसे सेमी सॉलिड होते हैं? तो जब आप उनको रेस्ट पे छोड़ते हैं तो ऐसा नहीं है कि वो हमेशा लिक्विड सोल में ही रिवर्ट हो जाते हैं, ऐसा हमेशा नहीं होता, बट कभी कभी कंडीशंस ऐसी होती हैं कि वो दोबारा से लिक्विड सोल में रिवर्ट हो जाते हैं। तो ये जो रिवर्जन है ये क्या कहलाता है? रिवर्सिबल सोल जेल ट्रांसफॉर्मेशन, या फिर एक टर्म इसको दिया गया है that is thixotropy. देखो as the name indicates, thixo that means regain its shape. But बात इतनी सी याद रखनी है, सिर्फ लिक्विड सोल के लिए बात की जाएगी। गलती यही होती है, हमने ये तो याद कर लिया कि ठीक है ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा, रिवर्सिबल सोल जेल ट्रांसफॉर्मेशन है, लेकिन ये भूल जाते हैं कि यहाँ पढ़ा कि सेमी सॉलिड होते हैं और हम सॉलिड वाले को भी टिक कराए तो गलत हो जाएगा। याद रखना है कि सिर्फ और सिर्फ लिक्विड सोल के बेसिस पे बात की जाएगी, ठीक है। तो देखिए ये आपकी क्या था, कुछ प्रॉपर्टीज़ थी कोलाइडल सॉल्यूशन को लेके, जिसका हमने अभी सिर्फ फर्स्ट पार्ट कवर किया है। बिल्कुल प्रॉपर्टीज़ का एक पार्ट और हमें डिस्कस करना है जिसमें आप पढ़ेंगे मेरे साथ टिंडल इफेक्ट, ठीक है। तो एक बार जब तक ये सारा रिवाइज करके आओ, मिलते हैं थोड़ी देर में टिंडल इफेक्ट के साथ। कुछ लाइट वाले छोटे-छोटे एक्सपेरिमेंट्स उसमें अपन चेक करेंगे। चलो thank you.